हेलो दोस्तों, I am CA Praveen Golchha, director and faculty of Excel Educational Institute. तो CA Foundation का फाइनली एग्जाम अब आ चुका है, थर्टीन को आपका एग्जाम है और पहला पेपर अकाउंट्स है। तो मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स देने वाला हूँ, तो शुरू से लेकर आखिरी तक आप वीडियो को देखिएगा तो आपको बहुत कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें पता चलने वाली है। सबसे पहले देखो बेटा, अब ध्यान ही रखना है आपको, कोई भी नया कॉन्सेप्ट ट्राई ही नहीं करना है। अब बस ये मानना है आपको, ये सोचना है आपको, जो मेरे पास है वही पर्याप्त है। मतलब कोई भी नया कॉन्सेप्ट देखने की कोशिश मत करना। जितनी चीज़ें आपके पास है ना, जितना आप पढ़ चुके हैं, बस उन्हीं चीज़ों को आपको रिकॉल करना है। जो आपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टीचर्स लोग ने आपको बताए होंगे, जो कॉन्सेप्ट आपने मार्क करके रखा होगा, आपने कोई नोट्स बना के रखा होगा, तो केवल उन चीज़ों को रिवाइज करने का टाइम है। कुछ भी नया पढ़ोगे तो आप ध्यान रखना आपके नंबर कम होते जाएंगे। इसके बाद दोस्तों सबसे बड़ा एक पॉइंट ये आता है कि सर हम लोग को थ्योरी में क्या टॉपिक करना है। तो थ्योरी बहुत वास्ट है और एग्जाम में इतना इंपॉर्टेंट, इतना वेटेज नहीं आता, ध्यान रखना। क्यों नहीं आता? क्योंकि लगभग सोलह नंबर का थ्योरी आता है, उसमें बारह नंबर का तो ट्रू फॉल्स है और ट्रू फॉल्स कहीं से भी आ सकता है। तो आपने अभी तक जो पढ़ाई की है उसके कॉन्सेप्ट के बेस पे ट्रू फॉल्स लगभग बन जाएगा आपसे। अब जो बाकी चार नंबर का, या कभी-कभी ऑप्शन में एक और क्वेश्चन आ सकता है थ्योरी का, तो वो चार नंबर का जो थ्योरिटिकल क्वेश्चन है वो ये चैप्टर में से आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो आपको अगर आपने अभी तक थ्योरी तैयार नहीं किया तो मैं रिकमेंड करूंगा कि इन चैप्टर को बस पढ़ लेना। कैपिटल रेवेन्यू, जो इनकम एक्सपेंडिचर, रिसीट एक्सपेंडिचर वगैरह होते हैं वो देख लो आप। कंटिजेंट एसेट लायबिलिटी प्रोविजन का एक कॉन्सेप्ट है चैप्टर, वो पढ़ लो। और अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट, और ध्यान रखना इसको पूरा रटने की आवश्यकता नहीं होती, केवल एक बार समझ लो, आगे बढ़ो। फिर ट्रू फॉल्स केवल क्योंकि इसकी लिमिट कुछ भी नहीं है, तो स्टडी मैट के हर चैप्टर के पीछे में जो ट्रू फॉल्स है उन ट्रू फॉल्स को आप पढ़ के चले आओगे तो भी काम चल जाएगा। ध्यान ये रखना बेटा कि जो ट्रू फॉल्स है उसमें आपको ज़्यादा सोचना नहीं है। मतलब अगर अभी कहीं उलझना मत कि यार ये ट्रू क्यों है, ये फॉल्स क्यों है, कुछ नहीं समझ आना, रटो और आगे बढ़ जाओ। अभी ध्यान रखना, अभी फटफट करने का टाइम है, ज़्यादा आपके पास समय है नहीं। चलो बेटा, अब एग्जाम के पहले, एग्जाम के सेंटर में किन बातों को ध्यान रखना है, क्योंकि ये अब ये मान के चलना आपने साल भर जो भी जितने भी टाइम आपने मेहनत की है, तो अब उस मेहनत को इनकैश करने का टाइम है। तो अब वन बाय वन मैं पॉइंट्स ले रहा हूं, ध्यान से समझना। सबसे पहले आपका एग्जाम थर्टीन को है, लेकिन आपको आज, आज ग्यारह तारीख है, आज आपको ये काम करना है कि ये पूरी चेकलिस्ट है, इसको वीडियो को पॉज कीजिए, रोकिए और ये तैयारी करके आप आज रख लो। आप मतलब थर्टीन को ये काम नहीं करना है, ये काम आज करना है। जो भी आपका एडमिट कार्ड है वो अच्छे से रख लो आप, कैलकुलेटर हो गया, पेन हो गया। अच्छा ध्यान रखना ब्लैक पेन ये अलाउड है तो ब्लैक पेन दो तीन रख लेना अपने पास में, पेंसिल, इरेजर एटसेट्रा, कैलकुलेटर, ये सब आपको संभाल के आपको लेके जाना है। आज तैयारी कर लेना। इसके बाद जब थर्टीन को एग्जाम होगा तो जो आपका एग्जाम सेंटर है, पहले दिन एग्जाम सेंटर के कम से कम दो घंटे पहले पहुंचना। इसका रीज़न ये है कि आपको पता नहीं कि आपका क्लासरूम कौन सा है, उसका इन्वायरमेंट कैसा है, तो उसे यूज टू होना। इसके बाद जो बाकी के तीन पेपर होंगे ना, तो आपको पता रहेगा कि हाँ ये एग्जाम सेंटर है, मेरे को घर से यहाँ तक पहुंचने में इतना टाइम लगता है, तो आप प्लान कर पाओगे। ये ऐसा कई बार होता है कि जब पहले ही पेपर में अपन, पहले पेपर में ऐसी बीपी हाई रहता है और आप पहले ही पेपर में आप ले दे के एग्जाम एग्जैक्ट टाइम पे पहुंचे, फिर आपको क्लासरूम नहीं मिल रहा है, फिर आप वहां पे हड़बड़ाते हुए पहुंच रहे हो, तो आपका जो जब पेपर आएगा ना तो आपके सामने अंधेरा छा जाएगा। तो कूल रहने के लिए आपको क्या करना है, उस एटमॉस्फेयर से पहले से आप यूज टू हो जाना, ध्यान रखना। सेकंड एग्जाम से फिर आप आधे घंटे पहले, पहले, पहले पहुंचोगे तो भी चलेगा, लेकिन पहले फर्स्ट डे आपको थोड़ा पहले पहुंचना है, बुक्स लेके चले जाओ, वहां पे रिवाइज कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट, जैसे ही पेपर आपके सामने आएगा तो नेचुरली देखो पेपर डराता है, तो आप आराम से तीन डीप ब्रीथ लेना, आप कूल हो जाओगे। उसके बाद फिर वन बाय वन आपको पेपर को सॉल्व करना है। Next point, be positive, be confident. बेटा देखो, ये मान के चलना, जो आपने तैयारी की है, आपने अच्छे से मेहनत की होगी अगर, तो कैसा भी पेपर आ जाए, हर पेपर में पास होने का जुगाड़ होता है। आपको सौ में सौ नंबर भी नहीं लाना है, नाइन्टी भी नहीं लाना है, एटी भी नहीं लाना है, केवल फोर्टी मार्क्स लाना है पास होने के लिए। तो बिल्कुल कॉन्फिडेंट रहना, जो आपको आता है उस पर फोकस करना है कि यार दस चैप्टर हैं, दस में से मेरे को सात तो आता है, तीन नहीं आता उसको दिमाग में मत घुमाना, तीन को हंड्रेड परसेंट बना मत बना लेना। ये बहुत बड़ी गलती होती है जिसकी वजह से लोग डीमोरलाइज होकर पेपर को गिव अप करते हैं। तो ध्यान रखना है कि हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव रहिएगा। इसके बाद जब एग्जाम का पेपर आता है तो आपको क्वेश्चन पेपर में कुछ इंस्ट्रक्शंस होते हैं, उनको एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए। नॉर्मली क्या इंस्ट्रक्शन होगा, आपको रोल नंबर आपको लिखना पड़ेगा, वर्ड्स में फिगर्स में वो सब लिखना पड़ेगा। इसके बाद जो क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करते हैं उसमें टिक करना पड़ता है कि मैंने ये ये क्वेश्चन अटेम्प्ट किया। तो जो जो चीज़ें लिखी रहती है ना उसको एक बार ध्यान से आप पढ़ लीजिएगा। इसके बाद बेटा देखो, जैसे कोई भी मूवी आती है ना तो अपन लोग सबसे पहले ट्रेलर देख के समझ जाते हैं कि ये मूवी कैसे होने वाली है। बस वैसे ही मान लो आपको जो पंद्रह मिनट का रीडिंग टाइम मिलता है, इसको, इससे आपको पूरे क्वेश्चन पेपर, वो पंद्रह मिनट में आपको पूरा क्वेश्चन पेपर आपको समझ आ जाएगा कि ये जो पेपर है वो किस लेवल का पेपर है, पेपर इजी है, टफ है, क्या है। तो आपको करना क्या है, आपको बेटा ये करना है कि आप जैसे पेपर आपको समझ आ गया कैसा है, अब आपको उस पंद्रह मिनट में सीक्वेंसिंग करना है कि मैं सबसे पहले ये क्वेश्चन बनाऊंगा, फिर ये बनाऊंगा, फिर ये बनाऊंगा। मतलब दिमाग में रखना है कि ये जो पंद्रह मिनट का टाइम है ना, इस पंद्रह मिनट के टाइम में आप सीक्वेंसिंग कर लो कि तो आपको एक दिमाग में आ जाएगा कि यार ये जो पेपर है ना उसमें पूरा सौ नंबर का मैं बना सकता हूँ, पूरा हंड्रेड मार्क्स का मैं बना सकता हूँ। मैंने आगे इस स्लाइड में आपको बताया, लेकिन मैं अभी डिस्कस कर रहा हूँ इसमें पंद्रह मिनट में आपको ये समझ आ जाएगा कि पेपर आपके लिए ईजी है, टफ है, कैसा है। अगर मान लो आपको दिख रहा है कि यार पेपर अपना एकदम ईजी है, तो अगर पेपर ईजी है तो आपका फोकस ये होना चाहिए कि मुझे हंड्रेड परसेंट अटेम्प्ट करना है। जैसे मूवी अच्छी होती है तो अपन शुरू से आखिरी तक देखते हैं ना, बस वैसा मान लो आप बीच के उठ के नहीं जाना, मतलब कोशिश करना कि पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, थोड़ा स्पीड फास्ट करो, हैंड राइटिंग थोड़ी बहुत उन्नीस बीस होगी चलेगा। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि मेरा पेपर बहुत टफ है, मेरे लिए पेपर टफ है, तो उस केस में क्या करना, आपको बताया कि यार मैं पचास नंबर का साठ नंबर का ही बन पा रहा है, तीस चालीस नंबर का बन ही नहीं पाएगा, ऐसा आपको लग रहा है मान लो, तो उस केस में अब आपको ध्यान क्या रखना है कि आपको जितना आ रहा है ना, अगर साठ नंबर का आ रहा है तो दिमाग में रखना कि मेरे को साठ नंबर को इत्मीनान से बनाना है, मेरे को साठ नंबर का क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है तीन घंटे में। तो इससे आपको फायदा ही मिलेगा कि आपके पास, जैसे आमतौर पे क्या होता है, वन मार्क के पीछे वन पॉइंट एट मिनट होता है। अगर दस नंबर का कोई क्वेश्चन है तो उसको अटेम्प्ट करने के लिए, उसको सॉल्व करने के लिए आपके पास अट्ठारह मिनट है। लेकिन अगर आपको पूरा पेपर नहीं बन पा रहा है, साठ ही नंबर का बन रहा है फॉर एग्जाम्पल, तो ये दिमाग में रखना कि मैं अठारह मिनट नहीं, मैं आराम से बनाऊंगा, पच्चीस मिनट में भले बनाऊंगा, लेकिन ऐसा उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करूंगा कि एग्जामिनर मेरा एक भी नंबर नहीं काट पाएगा। तो ये दो अलग-अलग टाइप की स्ट्रेटेजी होती है। अब वो डिपेंड करता है कि पेपर आपको कैसा लग रहा है, उसके हिसाब से ध्यान रखना है आपको। तो ये मैंने आपको बता दिया कि ये दो चीज़ों का आपको विशेष ध्यान रखना है। इसके बाद बेटा ये जैसे मैंने आपको अभी बताया कि एक मार्क के पीछे लगभग 1.8 मिनट के आसपास आपके पास होगा, और स्ट्रेटेजी मैंने बता दिया कि टफ पेपर होगा तो कैसे बनाना है। मतलब दिमाग में ये रखना कि अगर पेपर टफ है तो आप इत्मीनान से बनाना, जितने क्वेश्चन आते हैं अच्छे से बनाना ताकि एक भी नंबर कटने की गुंजाइश उसमें नहीं रहे। अब एक क्वेश्चन आता है कि हमको क्या पहला क्वेश्चन पहले अटेम्प्ट करना जरूरी है क्या? इसका आंसर है नो। आपको जो क्वेश्चन बहुत अच्छे से आ रहा है ना, उससे आप अपना स्टार्ट कीजिएगा पेपर बनाना, और जो मार्जिन रहती है ना उसके ऊपर में आपको आंसर नंबर जो भी आप अटेम्प्ट करें वो आपको लिखना पड़ेगा। एक बात ये ध्यान रखना, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन नंबर आपने थ्री से स्टार्ट किया, क्वेश्चन नंबर थ्री के तीन पार्ट है, three A, three B, three C. तो three A, three B, three C ये तीनों पार्ट आपको एक साथ बनाना है, मतलब सीक्वेंस में। ऐसा मत करना कि थ्री ए बना दिया, फिर फोर बी बना दिया, फिर थ्री बी बना रहे हो, ऐसा नहीं। थ्री ए, थ्री बी और थ्री सी ये एक ही एक मतलब तीनों कंटिन्यूएशन में आपके होना चाहिए, इस बात को आपको ध्यान रखना है। इसके बाद हर जैसे आपने थ्री ए बना दिया ना, तो भले उस पेज में नीचे जगह जग, जगह भी होगी तो उसको छोड़ देना, फ्रेश पेज से थ्री बी का पार्ट बनाना, फिर फ्रेश पेज से थ्री सी, तो इस तरीके से आपका बनना चाहिए। और हाँ, इसमें एक चीज ये हो सकता है कि मान लीजिए आपको थ्री ए थ्री बी आ गया, थ्री सी नहीं बन रहा है अभी, कोई बात नहीं, थ्री सी की जगह छोड़िए और आगे बढ़ जाइए।
इसके बाद give more time for solving first question. देखो क्या होता है बेटा, जब आ, अपन एग्जाम देने जाते हैं ना सेंटर में, तो नेचुरली उस समय थोड़ा अपन अनईजी रहते हैं, थोड़ा टेंशन रहती है, पेपर से डर लगता है, एटमॉस्फेयर से थोड़ा सा डर लगता है। तो अपने को क्या करना चाहिए, क्वेश्चन नंबर वन जो है ना उसमें आप टाइम का कोई कैलकुलेशन मत करो, आप एकदम इत्मीनान से बनाइए, आराम से फॉर्मेट कीजिए और आराम से लिखो। इसके बाद जब आपसे क्वेश्चन बनना चालू होगा ना तो फिर आपके अंदर एक फ्लो आ जाएगा, फिर आपकी स्पीड बनेगी। तो क्वेश्चन नंबर वन से स्पीड पे ज्यादा ध्यान मत देना, दस परसेंट बीस परसेंट टाइम ज्यादा भी लगेगा ना तो आगे मैनेज हो जाएगा, हड़बड़ाना मत, क्वेश्चन वन को आराम से बनाना, आगे स्पीड अपने आप आपकी आ जाएगी। इसके बाद दोस्तों नीट एंड क्लीन प्रेजेंटेशन। जैसे आप भी कहीं जब अच्छे कपड़े पहन के जाते हो, बढ़िया सज धज के जाते हो, तो लोगों को इंप्रेशन आता है ना आपको देखकर। बस वैसे ही माना कि कोशिश करना कि पेपर आप नीट एंड क्लीन रखो। अगर कुछ गलतियां हो भी जाए तो काटने का तरीका ये भी हो सकता है, बस आपने ऐसा कर दिया तो भी चलेगा, ऐसा नहीं कि इसको ऐसा ऐसा करके काट रहे हैं, तो ये मत करना, ठीक है। तो नीट एंड क्लीन कोशिश करना पेपर आपका रहे, उसका इंपैक्ट आता है। और जब भी आप कोई क्वेश्चन सॉल्व करें तो फॉर्मेट आपका प्रॉपर रहना चाहिए। हाँ, ध्यान ये रखना आपको, मान लीजिए आपके पास बहुत कम टाइम बचा पीछे पीछे में, तो उस समय फॉर्मेट को ध्यान मत देना, उस समय कोशिश करना कि आप अटेम्प्ट कर पाओ। जैसे मान लीजिए आपको लेजर बनाना है, लेकिन आपको मालूम है कि यार लेजर बनाऊंगा तो मेरे को फॉर्मेट खींचूंगा टाइम लगेगा, तो कुछ नहीं, आप क्या करना, बस ये ऐसा दो पार्ट में डिवाइड करना और आपको जो भी लिखना है आप लिखना चालू कर देना। मतलब फॉर्मेट को इग्नोर या ध्यान नजरअंदाज कब करना है, जब आपके पास बहुत कम टाइम बचा हो। अदरवाइज शुरू में आप हर चीज को कोशिश करना कि प्रॉपर फॉर्मेट से आप बनाइए। नेक्स्ट पॉइंट, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन बार बार आता है कि सर नरेशन लिखना कि नहीं लिखना। तो दोस्तों नरेशन जब भी जनरल एंट्री के क्वेश्चन आएंगे तो आपको नरेशन लिखना पड़ेगा। नरेशन में पूरी भावनाएं व्यक्त मत कर देना, नरेशन आपका एक दो लाइन का होगा, it is more than sufficient. कोई कोई क्वेश्चन में अभी तक जो एग्जाम में पेपर आए हैं उसमें लिखा रहता है कि नरेशन लिखने की आवश्यकता नहीं है, तब मत लिखना, अदरवाइज आपको नरेशन लिखना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि वर्किंग नोट कहाँ बनाया जाए सर, मेन पार्ट के पहले कि मेन पार्ट के बाद में कैसे बनेगा। तो इसका आंसर ये है, कोशिश करना अगर पॉसिबल है तो पहले मेन पार्ट लिखना फिर नीचे वर्किंग नोट डालना। लेकिन आपको लग रहा है कि नहीं सर ये जम नहीं रहा है मेरे से, तो उस केस में या कहीं ऐसा सिचुएशन रख सकता है जहां पे पहले वर्किंग नोट बनेगा फिर ही बना पाओगे, तो आप पहले वर्किंग नोट भी बना सकते हो। इंपॉर्टेंट इज वर्किंग नोट. तो जितने बड़े बड़े जैसे फाइनल अकाउंट हो गया, एनपी हो गया, सिंगल एंट्री हो गया, ऐसे जितने भी चैप्टर है हर चैप्टर में कुछ ना कुछ वर्किंग नोट्स होते हैं। तो ये वर्किंग नोट आपके क्वेश्चन का फॉर्मिंग पार्ट होना चाहिए, उसमें भी मार्क्स होते हैं, ध्यान रखना है। अब एक सवाल है कि मान लीजिए आप एक क्वेश्चन बना रहे हैं, final account single entry NPO बना रहे हैं, और कहीं फंस गए, एक एडजस्टमेंट है समझ नहीं आ रहा है, या बैलेंस शीट बना रहे हो टैली नहीं हो रहा है, तो अब क्या करें, क्वेश्चन फंस गए तो क्या हो गया? तो ध्यान रखना भाई, क्वेश्चन अगर फंस गया ना तो उस क्वेश्चन को आप पीछे मत पड़ जाना। हाँ, दो चार मिनट दो उसको, इज्जत से दो चार मिनट दो, एक बार देख लो कि कहीं कुछ मिल पा रहा है तो ठीक है, और अगर नहीं मिल पाया तो उस क्वेश्चन में अपना दिल मत लगा देना कि वहीं जाके बैठ गए उसी के साथ पूरा टाइम स्पेंड करें। नहीं, क्या करना आपको, तू नहीं कोई और सही, इसको छोड़ो, आगे बढ़ जाओ। तो ये ध्यान रखना, फंसना मत, कोई भी क्वेश्चन में फंसना मत। इसके बाद ये तो मैंने आपको बता दिया, ब्लैक पेन ही चलता है और कोई दूसरा कलर का पेन नहीं चलता। और एक क्वेश्चन ही आता है कि आपने कोई क्वेश्चन बनाया, मान लीजिए एग्जांपल लेते हैं फाइनल अकाउंट, आपने फाइनल अकाउंट बनाए, फाइनल अकाउंट में आपको पाँच एडजस्टमेंट आए, पाँच में चार बन रहा है, एक आपसे नहीं बन पा रहा है, अब क्या करें, क्या मुझे जीरो नंबर मिलेगा क्या, मैंने बाकी पूरा बना दिया? नहीं बेटा, सब्जेक्टिव जो भी पेपर है, चाहे अकाउंट की बात करूँ या लॉ की बात करूँ, इसमें सबसे अच्छी बात ये होती है कि इंसान चेक करते हैं और इंसानों के अंदर इमोशन होता है, तो उसकी वजह से आपने अगर 80% सॉल्व किया ना और 10 नंबर का क्वेश्चन है तो ध्यान रखना आपको 8 मार्क्स मिल जाता है, स्टेप मार्किंग होती है। तो ये कभी मत सोचना कि यार मैंने क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किया मेरे को 0 मार्क्स मिलेगा। अकाउंट में और लॉ में दोनों में स्टेप मार्क होता है, ध्यान रखना। तो इसलिए, इसलिए आपको जितना क्वेश्चन बने बनाइए, अटेम्प्ट करिए, आधा बनता है आधा बनाइए, तो ये बात को ध्यान रखिएगा। अगला पॉइंट बेटा, आप जो भी टाइम है घड़ी अपने पास रखिएगा, घड़ी जरूर रखना है। एग्जाम हॉल में मोबाइल अलाउड नहीं है, हमारी गंदी आदत रहती है मोबाइल से टाइम देखते हैं। घड़ी रखिए, घड़ी लेके जाइए और टेबल में सामने रख लीजिए, पेपर के सामने। अब बीच-बीच में रिव्यू करते रहो कि यार मेरे पास कितना टाइम बचा है, ताकि आप उसके अकॉर्डिंगली प्लान करो। दोस्तों कोशिश आपको हमेशा ये करना है कि 100% पेपर आप अटेम्प्ट कर पाओ तो दी बेस्ट है, क्योंकि जितना ज्यादा अटेम्प्ट करोगे ना उतने ज्यादा आपके मार्क्स बढ़ते हैं। लेकिन नेचुरली आपसे बनना चाहिए वो इंपॉर्टेंट है, और जो बहुत अच्छे आते हैं उनको पहले बनाना है, जो एवरेज आते हैं उसको बाद में, और जो नहीं आते गप मारने वाले काम सबसे आखिरी में करने हैं आपको। और ट्रू फॉल्स वाले जो क्वेश्चन होते हैं एग्जाम में जो आएँगे आपके 12 नंबर के, तो उसमें ध्यान रखना, नेगेटिव मार्किंग तो होती नहीं अकाउंट्स में, तो ट्रू फॉल्स वाले विथ रीजन वाले आते हैं तो आपको रीजन भी डालना पड़ता है। पर अगर आपको रीजन नहीं पता तो कुछ भी लिख के आना, लेकिन अटेम्प्ट जरूर करना, ट्रू या फॉल्स लिख के जो भी रीजन आपको समझ आता है उसको लिख देना, छोड़ना मत। और दोस्तों पेपर अकाउंट्स का खत्म हो गया, अब आपका, आप बाहर है एग्जाम सेंटर के बाहर, तो क्या आपको दूसरे दोस्तों से अपनी बातचीत करनी है क्या कि मेरा पेपर ऐसा गया, ये मेरा, ये मेरा क्वेश्चन पेपर, मेरा ये आंसर है, इसका ये आंसर है। ये गलती कभी मत करना, क्योंकि जब ये मैक्सिमम केस में होता है कि जब आप आंसर मिलाते हो तो आंसर मिसमैच हो जाता है, और जब आंसर मिसमैच होता है तो तुम भी टेंशन में आओगे, दोस्त भी टेंशन में आएगा, तुमको लगेगा तुम गलत हो, उसको लगेगा वो गलत है, और इसके तकलीफ से आप लोग अगला पेपर भी बिगाड़ दोगे। तो सीधा सीधा क्या करना है, दोस्ती होती है सब बाद में निभाना है।
एग्जाम, जैसे ही एग्जाम खत्म हो सीधा घर भागो, अगले पेपर की तैयारी करो। और ध्यान रखना, जैसे ही एग्जाम सेंटर अकाउंट के पेपर दे के बाहर आओगे तो भूल जाना कि अकाउंट एक सब्जेक्ट था, उसके ऊपर ना कोई बातचीत करना है, ना कोई यूट्यूब देखना, कुछ नहीं करना है। अब सीधा अगले सब्जेक्ट को टारगेट करना है। ये बात को विशेष ध्यान रखना बेटा। ये कई लोग गलती करते हैं, भले हम वीडियो बनाते हैं डालते हैं, लेकिन गलती करते हैं फिर पछताते हैं। तो आपको ये पछताने का काम आपको नहीं करना है। और wish you all the best. ये पूरी एक्सेल की टीम की तरफ से आप लोग को बेस्ट विशेस, और हम ये उम्मीद करते हैं कि आप पेपर बहुत अच्छे से बनाएंगे। और आखिरी में कुछ बोलना चाहूंगा दोस्तों आप लोग के साथ। देखो, अपना वहां पे ना माइंडसेट बहुत काम आता है। आप किस माइंडसेट से वहां बैठते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार क्या होता है, हम लोग ये देखते हैं कि पहले ही क्वेश्चन या कोई क्वेश्चन में आप फंस गए और डीमोरलाइज हो गए और पता चला बाकी जो क्वेश्चन जो आते थे वो आप नहीं बना पा रहे हो, आपने हिम्मत हार गए, आप इमोशनल हो गए। तो कुछ चीजें अपने आप से बोलते रहना मन में कि डरना नहीं है, डटे रहना है, चाहे कुछ हो जाए मैं हिम्मत नहीं हारूंगा। मतलब ये बोलते जाना, आप अपना आप साइकोलॉजिकली स्ट्रांग रहो कि चाहे कुछ हो जाए मैं हिम्मत नहीं हारूंगा, मैं कुछ हो जाए अपना बेस्ट करके आऊंगा। कहीं कुछ फंस जाओ तो ये सोचना कोई बात नहीं, ये नहीं बन पा रहा है, चलो देखें अब मैं क्या कर सकता हूं। कितना भी पेपर टफ आ जाए तो हिम्मत मत हारना, क्योंकि आईसीएआई का कोई भरोसा नहीं है। आपको पेपर देखने में टफ लगेगा, लेकिन हो सकता है जब आप बनाना चालू करो ना तो आपसे आराम से बन जाएगा। और अगेन लास्ट बात एक बोलना चाहूंगा, कितना भी पेपर टफ आ जाए, अगर आपने तैयारी ठीक ठाक भी की है, बहुत अच्छी की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक ठाक भी की है, तो पास होने का जुगाड़ हमेशा होगा, हमेशा। इस बात पे यकीन करना, बिलीव करना, अपने पे भरोसा करना। Wish you all the best, thank you.